दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तयार एक अच्छा टॉस जीता कप्तान ने आशा करेंगे कि प्लेयर्स कंडिशन्स का पूरा फायदा उठाएंगे एक रोमान्च और ये आ रहे हैं फिल्डिंग साइड पूरे जोश और आत्मविश्वास के साथ दर्शकों के हर शोलास के बीच आ रहे हैं सलामी बल्लेबाज स्पिनर को लाया गया दुबारा आक्रमन के लिए 5, 4, 3, 2, 1 बल्लेबाज तयार है इस पारी की पहली गेंद खेलने के लिए बॉल सीदा फिल्डर के हाथ में कोई रन नहीं ये है जो बाउंडरी से इश्क फरमाते हैं ये बाद फिपक्षी टिंग को बखू भी मालूम है उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका अब पता नहीं भाईया ये गेंद कहां जाएगी इस आकरामक फिल्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां कवर पे फिल्डर तैननाथ किये हैं कैप्टन ने सिधा फिल्डर के पास खेल दिया है गैप ढूनने में असमर्थ गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं बढ़िया शाट और बॉल से पांडरी लाइन की तरफ स्पिनर को दूसरे छोर से लाया गया है बल्लेबाज नई गेंद खेलने के लिए पूरी तरह तयार बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबाज कवर पे फील्डर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने अच्छा शौट था ये पर गेंद इंसाइड सरकल को पार नहीं कर पाई गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे है नजाकत से खेला एक रण के लिए पॉजिटिव फील्ड प्लेस्मेंट लगाई है बोलर और कप्तान ने बहुत अच्छी रणिंग बिट्वीन दे विकेंद्स बोलर को अपनी लाइन अन लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ फील्डर है कवर पर गैप में खेलने का प्रयास लेक इन फील्डर मिले वहाँ पास गेंद बाज अपने पसंदीदा छोर से गेंद बाजी कर रहे हैं पास कि बाज कर देख में बाज करने की अ कि अ कि बाज कर दो कर्रान अब्रहार बाले बास का छे रन बल्ले बास ने गेन बाजी को सधारन बना दिया है चलिए देखते हैं आगे क्या होगा बल्ले बास की आखे तो चील की आखों की तरह हो चुकी है गेन बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का आज का वेदर फॉरकास्ट तो कह रहा था के दूप होगी और यह देखिए टिप टिप बरसा पानी सिधा फील्डर के पास खेल दिया है गैप ढूनने में असमर्थ इस फील्ड के साथ बल्ले बाजो को स्ट्राइक रोटेट करने में आसानी होनी चाहिए बदकिस्मत रहे हैं वहाँ बॉल सीधा फील्डर के हाथ में बारिश तेज होती जा रही है उमपायर्स जरूर इस बारे में चर्चा करेंगे बढ़िया शॉट बस सिंगल मिलेगा यहाँ बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए खेंद दिया है गाप में और यह एक रान फील्डर के बाजू से रन चुला लिये इनोंने आखिरकार अमपायर्स आ रहे हैं यह निर्णे लेने के लिए कि इस बारिश में खेल को जारी रखना है कि नहीं इसी के साथ यह मैच अभी फिलहाल तो रोग दिया गया है और प्लेयर्स अब वापस अपने पैविलियन लोटेंगे जिस तरह की शॉट पिछ बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं यह गेंदबास अकसर बलेबास बैक फुट पे ही खेलने की कोशिश में अपनी विकेट गवा देते हैं जब यह मारना शुरू करते हैं इनको रोकना मुश्किल है बहुत अच्छी रुनिग बट्वीन देविकेट्स इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंतरन के साथ गेंदबाजी करनी होगी यहाँ चुरालिया है एक रुनिग बड़िया रुनिंग बिट्वीन देविकेट्स ओ बहुत ही भैदरीन कप्तानी यहाँ इसे कहते हैं होमवक करके आना बल्लेबाज को देखते हुए कवर्स पे फील्डर लगाती है यहाँ तो नाप के नीचे से एक रुन चुरा लिया बॉस बल्लेबाज हमेशा रंच चुराने के लिए तैयार रहते हैं रुनिंग बिट्वीन दो विकेट्स बहुत ही उमदर है यह दोनों बल्लेबाजों के बीच पूरी ताकत लगाई इस शॉट में बल्लेबाज में छे रंच पहत्रीन बल्लेबाजी बल्लेबाज दौरा क्या साथ दार छे रंच मारा है तिलको फुष कर दिया बल्लेबाज ने ये शॉट मार कर तेज के इंदबाज वापस आते हुए के इंदबाज ने डीप एक्ट्रा कवर पर भी एक फील्डर लगा है गैप में खेलने की अच्छी कोशिश लेकिन फील्डर वहां मौझूद तेज गदी के गेन बाजों को काफी असानी से खेला इन्होंने इच्छे रं रता है धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं बल्लेबाज यहां बहुत ही बड़िया टाइमिंग और शॉर्ट सेलेक्शन का प्रदर्शन कर रहे हैं यहां लेकिन थोड़ा समल के ले में है बड़ी पारी खेलने का पूरा मौका है कहीं उसे गवा न बैठे यह स्पिनर्स के सामने विक्राल रुप धारन कर लेते हैं सीधा फील्डर के हाथ में कोई रन नहीं कप्तान की आज जितनी तारीफ करो कम होगी बहुत ही अच्छे फील्ड प्लेस्मेंट्स लगाए हैं आज यहां अच्छा शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा इस विकेट ने बड़ा अच्छा खेल दिखाया है थोड़ा बट गेंद बाजो के लिए भी था और अच्छे शॉट लगाने के लिए भी अच्छा संपर्क मिलेगा अच्छे बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ यह लगा हवाई शॉट खूपसूरती से लगाया यह पारी इनका जरूर मनोबल उपर करेगी बहुत ही आकरामक बलेबास है यह विशो क्रिकेट में बहुत ही बड़िया शॉट पोथी बड़ा शिक्स जाने जाते हैं यह बलेबास ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में हो तो इन्हें रोकना ना मुम्किन होता है अतिरिक सुरक्षा के लिए डीप एक्स्ट्रा कवर पर फील्डर लगाया गया है जो मदद इस गेनबास को इस शॉर से मिली है जायज है कि यह उनका फेवरिट एंड होगा कि यह बढ़िया रनेंग अद्भूत रनेंग इस पारी की आखरी गेंद आती हुई यह देखो बल्लेबास कर रोदर रूप उसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है पहली पारी की समापती लक्षय सामने है और सलामी बल्लेबास पवेलेन की ओर जाते हुए रनों का पीछा करने की पूरी शिर्वाती विकेट्स बहुत जरूरी होंगे फील्डिंग टीम के लिए पायर नॉट आउट देते हुए बहुत ही अच्छी रन नी थी यहां बल्लेबास को देखते हुए एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर लगाया है पना शोट लगाया उच्छा भी था लंबा भी था पल्ले का बीचो बीच से था एक बार मारा है क्या वो दोबारा मार पाएंगे उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका बड़ी अच्छी बाटिंग फॉर्म में लग रहा है बल्लेबास शांदार शोट देम सीधे बाउंडरी लाइन की तरफ चाती हुई इनको बैटिंग करते देखना दर्श ये निये है अब पता नहीं भाईया ये गन कहां जाएगी ओ बैतरीन टाइमिंग और गेन सीमा रिखा के पार चार रन तेज गेन बास को लाया गया है दूसरे छोड से बल्ले बास अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए फिल्डिंग में परिवर्तन बहुत लै में नजर आ रहे हैं बल्ले बास की आँखे सो चील की आँखों की तरह हो चुकी है गेन बास के हाथ से ही बॉल का लाइन और लेंग समझ चुके थे वो बहुत ही प्यारा चक्का ये एक ऐसे बल्ले बास हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे खतरनाग गेन और सीधा बल्ले बास के शरीप लगी फील्डर है कवर बर क्या शॉट लगा रहा है बल्ले बास में सारे फील्डर्स बज गेन को दर्शकों के बीच जाते हुए देख सकते हैं बहुत ही बड़िया कैच फील्डिंग को जाज बहुत खुश होंगे इस प्रदर्शन से जो मदद इस गेन बास को इस शोर से मिली है जायज है कि ये उनका फेवरेट एंड होगा उठा के खेल दिया है गैप में गई और ये बैतरीन चौका बल्लेबाज अपनी पहली गेन की तयारी करते हुए लाइन और लेंग मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते ये बहुत ही बड़िया सिक्स क्षेत रक्षन में तब दीली कुप शाट लगाया बल्लेबाज ने क्या साथ दार छेरन मारा है तेल को खुश कर दिया बल्लेबाज ने ये शाट मार कर हम एक रोमान्चक खेल देख रहे हैं अच्छा लग रहे कि दर्शक भी इसमें शामिल है कि अच्छा बल्लेबाज द्वारा ठीक से पड़नी पाए हवर में खेल दिया है और ग्याप में भी जागन बल्लेबाज पूरे नियंत्रन में थे वहां क्या इनके तरकश में से एक और चौक का निकल सकता है चलिए देखते हैं गेंद को भेजा है हवाई यातर पे कोई टेंशन नहीं कि कहा गिरेगी ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है अच्छी तरीके से खेला आसानी से दोरन मिल सकते हैं डीप एक्स्ट्रा कवर पे फील्डर मौजूद पिच पे गर्मा गर्मी बल्लेबाज और गेंद बास के बीच बहस चल रही है कप्तान को परिस्थिती समभालनी होगी हुआ है और ग्राप में बीच बल्लेबाज पूरे नियंतरन में थे वहां इनको बैटिंग करते देखना दर्श ये निये हैं बढ़िया शॉर्ट अगर तेज दोड़े तो दो रन मिल सकते हैं यहां खराब रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स वहां बोलर अपने पसंदीदा छोड से गेंद बाजी करते हुए बल्ले का बॉल के साथ अच्छा ताल मेल छे रन क्या बल्ले बाज एक और बाउंडरी का प्रयास करेंगे देखते हैं अच्छा शॉट खेला सिंगल के लिए इन दोनों की आज इतनी बहतरीन रनिंग बिट्वीन दे विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इने नहीं रोक सकता एक एक एक्स्ट्रा रन चुराने से बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहां छे रन बोलर को अपनी लाइन एंड लेंथ सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ काफी हताश होएंगे अपने आप से सीधा स्लोट में थी गेंद बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी यहां ये शौट खिरने की लगता है अपनी एकाग्रता खो बैठे आसानी से दो रन ने सकते हैं यहां पर बल्लेबास और इसी के साथ जीत का लक्ष प्राप्ट दोनों बल्लेबास यहां एक दूसरे को जीत की बधाईया देते हुए खिलाडी एक दूसरे का हाथ मिलाते हुए ज्रेसिंग रूम की तरफ लौट रहे हैं बढ़िया क्रिक्ट का प्रदर्शन दोनों टीम द्वारा